साथियो, जब मैं पांच साल पहले चुनाओं के समय पस्ची में यूपी में आया था, तो आप से कहा था कि यूपी के विकास के लिए हम कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे. इन पांच बर्षों में योगी जी के नित्रुत्व में यूपी सरकार ने पूरी इमानदारी से, पूरी निष्टा से आपकी सेवा करने का यूपी के विकास का प्रयास किया है. कोई भूल नहीं सकता है, पांच साल पहले यूपी को लेकर क्या चर्चा होती थी? पांच साल पहले दबंग और दंगाई ही कानून थे, उन्हीं का कहा ही शासन का अदेश था. पांच साल पहले व्यापारी लूड़ता था, बेटी घर से बहार निकलने में गबराती थी, और माफिया सरकारी समरक्षण में खुले आम घुमते थे, पस्चीमी यूपी के लोग कभी नहीं भूल सकते कि जब ये ख्षेत्र दंगे की आग में जल रहा था, तो पहले वाली सरकार उत्सव मना रही थी, उत्सव, पांच साल पहले गरीब, बलीत, बंचीत, पीछडों के घर, जमीन, दुकान पर अवैद कभ्या, ये समाजवाद का प्रतीक था, लोगों के पलायन की आए दिन खबर आती थी, अफरान, फिरोती, रंगदारी ने मद्धिंबर को, व्यापारियों को तबाह करके रख दिया था, पांच साल में, योगी सरकार, उत्तर प्रदेश को, इन हालातों से बहार निकाल करके लाई है, और ये कोई मामली काम नहीं है, मैं भी सालों तक एक राज्य का मुख्यमंत्री रहा हूँ, इतने कठीन परिस्तितियों से, प्रदेश को बहार लाना, दंगों से मुक्त कराना, शांती और सुक की जिन्दगी का विस्वात प्यदा करना,